नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में JSSC JE cut off 2023 को लेकर। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं मेरे भाई। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चलेगा JSSC JE का जो कट ऑफ है कितना देखने को मिल सकता है, कौन से कैटेगरी के लिए कितना कट ऑफ जा सकता है, तो इसकी जानकारी आपको देंगे। ठीक है, सारी चीज़ों को विस्तार से बताएंगे दोस्तों। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, तो आइए एक एक करके स्टार्ट करते हैं मेरे भाई। अगर बात करें हम इसमें कुल आवेदन की कि सर इसमें जो कुल आवेदन हुआ है ये किस तरीके से हुआ है, कितना हुआ है, तो मेरे भाई अगर बात करें JSSC JE में कुल आवेदन की तो भैया एक लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ अस्सी तक इसमें जो है आवेदन किया गया है। ठीक है, और ये लगभग है दोस्तों, ये कोई फिक्स डेटा नहीं है मेरे भाई। ठीक है, इसके करीब जो है इसमें आवेदन किए गए हैं। अगर बात करें दोस्तों रिजेक्शन की कि सर कितने फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं, तो रिजेक्शन की बात करें मेरे भाई तो इसका जो संख्या है तो पैंसठ लाख नौ सौ बासठ के लगभग जो है आपके फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं। ठीक है, और अगर बात करें एक्सेप्ट की कि सर कितने फॉर्म एक्सेप्ट किए गए हैं, कितने आवेदन एक्सेप्ट किए गए हैं, तो अगर बात करें एक्सेप्ट की तो भैया एक लाख सात हज़ार दो सौ अट्ठारह फॉर्म के लगभग जो है एक्सेप्ट किया गया है। ठीक है, इतना आवेदन आपका एक्सेप्ट किया गया है। और अगर बात करें टोटल प्रेजेंटी की कि सभी ब्रांच को मिलाकर कितने कैंडिडेट्स प्रेजेंट हुए हैं, तो अगर बात करें दोस्तों टोटल प्रेजेंटी की तो भैया इसकी जो संख्या है पचासी हज़ार सात सौ पचहत्तर है। कुल इतने आपके कैंडिडेट्स प्रेजेंट हुए हैं दोस्तों, सभी ब्रांच की बात कर रहे हैं। ठीक है, अगर बात करें दोस्तों ब्रांच वाइज प्रेजेंट की, सर सिविल में कितने प्रेजेंट हुए हैं, तो अगर बात करें मेरे भाई सिविल में कितने प्रेजेंट हुए हैं, तो इसकी अगर बात करें तो इसकी जो संख्या है आपकी, ये आपकी है लगभग जो है साठ हज़ार। जी हाँ दोस्तों, साठ हज़ार के करीब स्टूडेंट्स आपके प्रेजेंट हुए हैं सिविल में। और अगर बात करें इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की कि सर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल में किस तरीके से हुआ है, कितने कैंडिडेट्स प्रेजेंट हुए हैं, तो अगर बात करें हम इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की दोस्तों, इसमें जो संख्या है इनकी पच्चीस हज़ार सात सौ पचहत्तर है। कुछ इतने कैंडिडेट्स आपके प्रेजेंट हुए हैं दोस्तों। ठीक है, ये लगभग है मेरे भाई, फिर से बता रहे हैं, कोई फिक्स डेटा नहीं है, ये अप्रॉक्स माना गया है। ठीक है, तो मेरे भाई आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है, तो ये आपका है सीटों की संख्या मेरे भाई, देख सकते हैं। सिविल में जनरल के लिए कितना सीट था, बी सी वन और बी सी टू के लिए कितना था, S C S T E W S का देख सकते हैं, और टोटल आप यहाँ पे देख सकते हैं कितने सीट आपके थे। ठीक है, ये सीटों की संख्या है। इलेक्ट्रिकल वालों की बात करें तो यहाँ से आप सीटों की संख्या देख सकते हैं, कौन से कैटेगरी में कितना सीट रखा गया था। अगर टोटल की बात करें तो पचास सीट आपका था। ठीक है, और अगला देख सकते हैं यहाँ से आप मैकेनिकल का देख सकते हैं कि कौन से कैटेगरी में कितना सीट रखा गया था। अगर टोटल की बात करें तो 107 सीट था, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन है मेरे भाई। अगर बात करें हम एग्जाम पैटर्न की कि सर एग्जाम पैटर्न के बारे में बता दीजिए किस तरीके से एग्जाम हुआ था, तो सारी चीज़ें आपको पता ही है, तो एक बार समझ लीजिए दोस्तों। अगर बात करें हम एग्जाम पैटर्न की, तो जो कुल प्रश्नों की संख्या थी आपकी जो पूछी गई थी एग्जाम में, इसकी जो संख्या थी 120, ठीक है। 120 प्रश्न आपसे पूछे गए थे दोस्तों। प्रत्येक प्रश्न आपका तीन मार्क्स का, बारह तिहाई छत्तीस यानी कि 360 नंबर का पूर्णांक बन रहा है। तो कितने मार्क्स आपके होने चाहिए मेरे भाई कि आपका कट ऑफ में हो जाए, तो वो चीज़ आपको बताएंगे, ठीक है। और अगर बात करें निगेटिव मार्किंग के प्रावधान की कि सर निगेटिव मार्किंग का प्रावधान इसमें किस तरीके से था, तो वन थर्ड का आपका जो निगेटिव मार्किंग का प्रावधान है दोस्तों इसको रखा गया था, ठीक है। और अगर बात करें पेपर टू की कि सर पेपर टू के बारे में क्या है, पेपर टू में किस तरीके से था, तो मेरे भाई पेपर टू में भी कुछ इसी प्रकार से था। 120 प्रश्न आपसे पूछे गए थे, प्रत्येक प्रश्न तीन मार्क्स का, 360 नंबर का पूर्णांक रखा गया है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से पेपर टू भी आपका कंडक्ट करवाया गया है। अगर बात करें दोस्तों इसके कट ऑफ की कि सर इसका जो कट ऑफ है JSSC JE का कितना देखने को मिल सकता है, कितना कट ऑफ जा सकता है, कौन से कैटेगरी में कितना कट ऑफ जा सकता है, तो अगर बात करें इसके कट ऑफ को लेकर दोस्तों, तो आइए आपको दिखाते हैं कि आपका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है। सिविल के लिए कितना जा सकता है, इलेक्ट्रिकल के लिए कितना जा सकता है, मैकेनिकल के लिए कितना जा सकता है। तो जो भी कट ऑफ है दोस्तों आप तक शेयर करते हैं। ये कट ऑफ हमारे द्वारा एनालिसिस करके निकाला गया है मेरे भाई, और यही आप तक शेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो आइए आपको दिखाते हैं कि आपका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे होंगे रिजर्वेशन कैटेगरी आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, सारे कैटेगरी आपको दिए गए हैं। आप यहाँ पे देख रहे होंगे cut off marks paper one और पेपर टू, ठीक है। पेपर वन और पेपर टू दोनों दोनों को मिलाकर दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ आपको दिया गया है। जनरल की बात करें तो 440 प्लस है, ठीक है। और बी सी वन और बी सी टू की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से कट ऑफ दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर कट ऑफ, अगर बात करें दोस्तों सिर्फ पेपर वन की कि सर पेपर वन में कट ऑफ कितना जा सकता है, तो 180 प्लस जा सकता है आपका। बी सी वन और बी सी टू का कट ऑफ देख सकते हैं, 140 से 160 अगर है तो आपका हो जाएगा। 100 से 120 है अगर एस सी में तो आपका हो जाएगा, ठीक है। और एस टी की बात करें दोस्तों तो 80 से अगर 100 तक है आपका तो आपका हो जाएगा। 90 से 110 है आपका दोस्तों तो हो जाएगा। Cut off marks paper two, paper two का कट ऑफ देख सकते हैं, 260 प्लस है तो हो जाएगा, 200 प्लस है तो हो जाएगा B C one B C two के लिए, ठीक है। और 160 अगर एस सी में है दोस्तों तो हो जाएगा, 160 अगर एस टी में है तो हो जाएगा, 160 अगर ई डब्ल्यू एस में है तो आपका हो जाएगा, ठीक। एक्सपेक्टेड कट ऑफ है मेरे भाई, एक दो नंबर आगे पीछे हो सकते हैं, ठीक है। कट ऑफ है मेरे भाई, तो आप देख सकते हैं सिविल का आपका जो कट ऑफ है कुछ इस प्रकार से देखने को मिल सकता है। आइए अगला दिखा देते हैं। बात कर दोस्तों बात कर लेते हैं मैकेनिकल के लिए कि मैकेनिकल वालों का जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है।
कैटेगरी कैटेगरी तो आप यहाँ पे देख ही रखे हैं, ठीक है। और अगर बात करें कट ऑफ मार्क्स की तो पेपर वन और पेपर टू का कट ऑफ आप यहाँ पे पूरा देख सकते हैं। और बात करें दोस्तों पेपर वन की तो पेपर वन में जो आपका कट ऑफ जाएगा तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। और पेपर टू का भी कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। कुछ इस प्रकार से आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिकल वालों का जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है। पेपर वन और पेपर टू की बात करें मेरे भाई तो कुछ इस प्रकार से आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। और पेपर वन की बात करें तो कुछ इस तरीके से, और पेपर टू की बात करें तो कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो कुछ निम्न प्रकार से आपका जो कट ऑफ है दोस्तों देखने को मिल सकता है। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको कुछ डाउट्स है या फिर कोई ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ना समझ में आई हो तो आप कमेंट्स करके हमसे पूछ लीजिए, सभी का रिप्लाई करते हैं मेरे भाई, आपका भी करेंगे, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आगे जैसा भी अपडेट होगा इन्फॉर्म करेंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।